हेलो दोस्तों, welcome to serial TV. आज की इस वीडियो में आप एक्ट्रेस पूजा गौर के बारे में जानेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि पूजा गौर ने किन किन सीरियल्स, फिल्मों और वेब सीरीज़ में काम किया है। इसके अलावा उन्होंने किन किन सीरियल्स में एपिसोडिक रोल किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। पूजा ने साल 2009 में सीरियल कितनी मोहब्बत है में सपोर्टिंग रोल किया था, जिसमें उन्होंने पूर्वी सलील मित्तल का किरदार निभाया था। साल 2009 में ही उन्होंने सीरियल कोई आने को है में पूजा का रोल निभाया था। इसके बाद साल 2009 में ही पूजा गौर को वो सीरियल मिला जिस सीरियल ने उन्हें घर घर में पहचान दिलाई। उस सीरियल का नाम है मन की आवाज़ प्रतिज्ञा। इस सीरियल में उन्होंने प्रतिज्ञा कृष्णा सिंह का किरदार निभाया था। प्रतिज्ञा का रोल करने के दौरान ही पूजा कई सीरियल्स में एज अ गेस्ट नज़र आई थी, जैसे कि साल 2009 में सीरियल किस देश में है मेरा दिल में, और साल 2009 में ही तुझ संग प्रीत लगाई सजना में, और साल 2010 में साथ निभाना साथिया, साल 2010 में ही सपना बाबुल का विदाई, और साल 2010 में ही पॉपुलर शो ये रिश्ता क्या कहलाता है में एज अ गेस्ट नज़र आई थी। इसके बाद साल 2010 में रियलिटी शो मीठी छुरी नंबर वन में एज अ कंटेस्टेंट नज़र आई थी। साल 2010 में ही कौन बनेगा करोड़पति सीजन फोर में कंटेस्टेंट रागिनी खन्ना के साथ नज़र आई। इसके बाद कुछ और सीरियल्स में ये एज अ गेस्ट प्रतिज्ञा के रोल में नज़र आई, जैसे कि साल 2011 में मायके से बंधी डोर में, साल 2011 में ही इस प्यार को क्या नाम दूँ में, साल 2011 में रुक जाना नहीं में, और साल 2012 में पॉपुलर शो दिया और बाती हम में, साल 2012 में ही ससुराल गेंदा फूल में, साल 2012 में ही एक हज़ारों में मेरी बहना है में, साल 2012 में तेरी मेरी लव स्टोरीज़ में। इसके बाद साल 2012 में लाखों में एक शो को होस्ट करती हुई नज़र आई थी। साल 2012 में पूजा भी दस सीरियल में नज़र आई। इसके बाद साल 2013 में बिग बॉस सीजन सिक्स में एज अ गेस्ट फिनाले में आई थी। साल 2013 में ही एक थी नायिका में अन्या का किरदार निभाया था। ये एक एपिसोडिक रोल था। साल 2013 में ये है आशिकी में इन्होंने पाखी का रोल किया था।
और साल 2013 में ही मुझे पंख दे दो में इन दोनों में एपिसोडिक रोल किया था। इसके बाद साल 2013 में ही reality show the Bachelorette India मेरे ख्यालों की मल्लिका में एज अ गेस्ट नज़र आई थी। साल 2013 में इन्होंने सावधान इंडिया को होस्ट किया था। इसके बाद साल 2014 में खतरों के खिलाड़ी सीजन फाइव में एज अ कंटेस्टेंट नज़र आई थी। इसमें पूजा सबसे पहले एलिमिनेट हो गई थी। इसके बाद साल 2014 में बॉक्स क्रिकेट लीग सीजन वन में एज अ कंटेस्टेंट नज़र आई थी। इसमें ये अहमदाबाद एक्सप्रेस की खिलाड़ी थीं। इसके बाद साल 2015 में पूजा ने ज़िंदगी खट्टी मीठी में पूजा का किरदार निभाया था। साल 2015 में ही पूजा ने एक नई उम्मीद रोशनी में डॉक्टर रोशनी सिंह का किरदार निभाया था। इसमें ये मेन लीड में थीं। साल 2015 में ही पूजा ने कलर्स एक विश्वास में गेस्ट का रोल किया था। साल 2016 में पूजा प्यार तूने क्या किया में सुमोना का किरदार करती हुई नजर आई थी, जो कि एक एपिसोडिक रोल था। साल 2016 में ही ये द कपिल शर्मा शो में एज अ गेस्ट नजर आई थी। साल 2017 में Pooja as a guest Big Mem Saab में नजर आई। साल 2017 में ही पूजा ने झलक दिखला जा सीजन नाइन में एज अ गेस्ट अपना डांस परफॉर्मेंस दिया था। साल 2018 में पूजा ससुराल सिमर का में एज अ गेस्ट नजर आई थी। इसमें उन्होंने डांस परफॉर्मेंस दिया था। साल 2018 में पूजा फिल्म केदारनाथ में नजर आई थी। इसमें उन्होंने वृंदा मिश्रा का किरदार निभाया था। यह उनकी डेब्यू फिल्म थी। इस फिल्म में सुशांत सिंह राजपूत और सारा अली खान मेन लीड में थे। साल 2019 में पूजा किचन चैंपियन फाइव में कंटेस्टेंट अबिगेल जैन के साथ नजर आई थी। साल 2019 में ये web series the verdict state versus Nanavati में विद्या जोशी का किरदार करती हुई नजर आई थी। इसके बाद साल 2020 में सोनी लिव के वेब सीरीज़ श्रीकांत बशीर में इन्होंने रवीना साहनी का किरदार निभाया था। और अब साल 2021 में स्टार भारत पर प्रतिज्ञा का सीजन टू आने वाला है। इस सीरियल में एक बार फिर से पूजा गौर प्रतिज्ञा के रोल में दिखेंगी। तो दोस्तों, आपको पूजा गौर का कौन सा रोल सबसे ज़्यादा पसंद आया, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.